नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट असामलेकूं नई सुभा इंडिपेंडेंट लिविंग प्रोग्राम की ब्यूटी टिप्स के साथ मैं हूँ नादिया हमारी स्किन के रूटीन में क्लेंजिंग, टोनिंग, मॉस्चराइजिंग और संस्क्रीन अप्लाइ करना शामल होता है लेकिन अगर आप अकसर मॉस्चराइजर को स्किप करते हुए, फेस वाश करने के बाद डारेक्ली संस्क्रीन को अप्लाइ कर लेते हैं तो बहुत जल्द आपको अपनी स्किन पर ड्राइनस नजर आएगी क्योंकि फेस वाश जो के हम स्किन को खीन करने के लिए इस्तमाल करते हैं, इसके इंग्रीडियंट्स हमारी स्किन को हलका साथ ड्राइ एफेक्ट जरूर देते हैं और इसके साथ साथ, विदाउट मॉस्चिराइजर अगर हम डिरेक्ली संस्क्रीन अप्लाइ करते हैं, तो इससे भी हमारी स्किन ग्राइजूली ड्राइनस की तरफ जाती है आपके स्किन जिस भी मॉस्चिराइजर के लिए कमफटेबल है, पेस वाश करने के बाद उसे स्किन पर जरूर अप्लाइ करें और उसके बाद संस्क्रीन को अप्लाइ करें ताकि आपके स्किन ड्राइनस से बची रहे और हमेशा सॉफ और रेडियंट हजर आए ये तो थी आज की सिंपल सी टिप, तिल नेक्स टाइम अल्लाने के बाद ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानब से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्ते के जराए इस्तमाल कीजिए